Hello everyone, welcome to my YouTube channel on FARHAT ACADEMY. मेरे इस चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की उर्दू का पहला चैप्टर, जिसके चैप्टर का नाम है Nazir Ahmad ki kahani अब कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। देखिए कहीं कहीं भी बस इतना ही दिया हुआ रहता है, Nazir Ahmad ki kahani, और इसका जो ये पूरा नाम है Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। ये क्या है? तो ये पहला खाका है। देखिए इससे क्वेश्चन कैसे बनेगा कि बताइए Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये क्या है? ऑप्शन दे देगा आपको कि इंसाइया है, नाविल है, मजमून है या खाका है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? खाका है। यहाँ समझ में आया? अब देखिए इस खाका को लिखा किसने है, इस इनके मुसन्निफ़ का नाम कौन है? मुसन्निफ़ मीन्स राइटर। तो इस ये जो खाका लिखा है तो ये खाका लिखने वाले कौन है? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। कौन है ये खाका लिखने वाले? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। देखिए मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग कौन थे? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ये उर्दू के पहले खाका निगार थे, क्योंकि इन्होंने ही खाका लिखा था, इसीलिए उर्दू के क्या है ये पहले खा, उर्दू के पहले खाका निगार भी, उर्दू के पहले खाका निगार। देखिए और Nazir Ahmad से एक क्वेश्चन बनता है कि Nazir Ahmad कौन थे? तो Nazir Ahmad जो थे वो एक उर्दू के पहले नावल निगार थे। याद रखिएगा कि उर्दू के पहले नावल निगार कौन थे? तो Nazir Ahmad। और उर्दू के पहले खाका निगार कौन थे? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। और Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी के मुसन्निफ़ कौन है? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। अब देखिए अब हम जानते हैं कि खाका क्या होता है, तो खाका के बारे में जानते हैं। देखिए खाका क्या होता है, तो किसी शख्सियत की तहरीरी तस्वीर कशी खाका कहलाती है। फिर से सुन लीजिए, किसी शख्सियत की तहरीरी तस्वीर कशी खाका कहलाती है। मतलब कि कोई भी इंसान हो उसके व्यक्तित्व के बारे में, कि कोई भी इंसान कैसा है उसके बारे में जो हम लिखते हैं, उसके पर्सनालिटी के बारे में, तो वही क्या कहलाता है? खाका कहलाता है। जिस तरीके से ये फ़रहतुल्लाह बेग जो थे वो अपने उस्ताद Nazir Ahmad के बारे में लिखे थे खाका। अब देखिए यह एक बनता है क्वेश्चन कि खाका क्या है, खाका निगार क्या, खाका निगार, ये तीनों में डिफरेंस है। खाका बता दिए कि किसी भी इंसान के व्यक्तित्व के बारे में लिखना, उनकी खूबी या खामी जो भी उनके बारे में लिखना, तो वो खाका कहलाता है। और खाका निगार, खाका जो लिखते हैं, खाका लिखने वाले को खाका निगार कहते हैं। जिस, जिस तरीके से यहाँ देखें ना कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग कौन थे, खाका निगार, मतलब खाका लिखने वाले को खाका निगार कहते हैं। और खाका निगारी तो जो लिखा जाता है, मतलब जो हम लोग लिखते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, खाका निगारी। खाका जो लिखी जाती है उसे खाका निगारी कहते हैं। ये तीनों समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ असल नाम, तो देखिए असल नाम किनका असल नाम, ये जो खाका लिखने वाले हैं इनके जो मुसन्निफ़ हैं, मतलब मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का ही असल नाम क्या है, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। ये उर्दू के पहले khaka nigar थे। अब देखिए इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, इनके वालिद का भी नाम पूछ देता है। वालिद मीन्स अब्बू। इनके जो अब्बू का नाम, वालिद का नाम क्या है? मिर्ज़ा हशमतुल्ला बेग। मिर्ज़ा हशमतुल्ला बेग, बस इतना फ़र्क है, ये फरहतुल्ला बेग, ये हशमतुल्ला बेग। अब इनके दादा का नाम क्या है? तो देखिए दादा का नाम है मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग। बस यहाँ पे अब्दुल्ला बेग। फिर से सुन लीजिए, ये हम किन के बारे में जान रहे हैं? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग, क्योंकि ये इनके मुसन्निफ़ मुसन्निफ़ के ये मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग के बारे में ही सारा कुछ हम यहाँ जानेंगे। इनकी तारीफ़, तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग के वालिद का नाम मिर्ज़ा हशमतुल्ला बेग और इनके दादा का नाम तो मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग। अब देखिए इनकी पैदाइश, मतलब मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग की पैदाइश कब हुई है? तो इनकी जो पैदाइश हुई है वो अठारह सौ पचासी में दिल्ली में हुई है। कब पैदाइश हुई है, कब पैदा हुए ये? अठारह सौ पचासी में। और कहाँ पैदा हुए? तो दिल्ली में पैदा हुए। अब देखिए इनका इंतकाल, इंतकाल वफ़ात बोलिए या फिर इंतकाल बोलिए, वफ़ात या इंतकाल सेम चीज़ है, वफ़ात या इंतकाल। देखिए तो इनका जो इंतकाल हुआ वो कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में। और कहाँ हुआ है? तो हैदराबाद में। पैदा कहाँ हुए? दिल्ली में। और इंतकाल हुआ हैदराबाद में। कब पैदा हुआ? अठारह सौ पचासी में। इंतकाल कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में। अब देखिए इनका तसानीफ़, ये तसानीफ़ भी लिखे थे, तो इनके तसानीफ़ का नाम क्या है? तो दिल्ली की एक यादगार मुशायरा, दिल्ली की एक यादगार मुशायरा। और एक और है फूल वालों की सैर, फूल वालों की सैर। अब देखिए इनका मज़ामीन, इन्होंने मज़ामीन भी लिखा था, तो इनके नाम से ही मज़ामीन है, मज़ामीन फ़रहत। मज़ामीन का नाम क्या है? मज़ामीन फ़रहत। तो यहाँ तक कंप्लीट। अब यहाँ जानते, देखिए अब हम इनके जानेंगे किरदार के बारे में। किरदार क्या क्या होता है वो समझ लीजिए। जैसे देखिए कोई सा भी कहानी लिखता है, फिर कुछ भी लिखते हैं तो उसमें क्या होता है, किसी न किसी का रोल होता है। जैसे हम एक मूवी भी बनता है तो मूवी में क्या होता है, हीरो हीरोइन और भी सारे बहुत सारे एक्टर होते हैं। तो देखिए वो रो, जो रोल प्ले करते हैं तो वही क्या होते हैं, किरदार होते हैं। तो ये देखिए ये जो खाका है उस खाका में ये किरदार का नाम है। क्वेश्चन इसमें ऐसे बनेगा कि Nazir Ahmad ki kahani kuch meri kuch unki ज़ुबानी के दो किरदार का नाम बताइए, या फिर तीन किरदार का, या फिर ऑप्शन ऑब्जेक्टिव में आपको कोई सा भी एक किरदार का नाम दे देगा, उसमें से बोलेगा ये कौन इनके किरदार हैं। तो इस तरीके से तो हमको सारे किरदार का नाम याद रखना है। तो किरदार में देखिए पहला किरदार कौन है? Nazir Ahmad. कौन है? Nazir Ahmad, जो उर्दू के पहले नावल निगार थे। देखिए Nazir Ahmad जो इस खाका में Nazir Ahmad का क्या रोल है, तो Nazir Ahmad जो थे वो एक टीचर थे, उस्ताद थे, टीचर उस्ताद। और देखिए ये मदरसे में पढ़ाते थे। कौन? Nazir Ahmad जो थे वो एक मदरसे में पढ़ाते थे, अपने घर पे ही एक मदरसा खोल तो वो मदरसे में ही पढ़ाते थे। और जितने भी सारे बच्चे थे ना इनको मौलवी साहब कहते थे। क्या कहते थे? मौलवी। याद रखिए कि मौलवी साहब किनको कहा जाता था, तो मौलवी साहब किनको कहते थे? तो Nazir Ahmad, क्योंकि Nazir Ahmad एक उस्ताद थे और सारे बच्चे इनको मौलवी साहब कहते थे। ठीक है। अब देखिए मौलवी साहब के जो स्टूडेंट थे, शागिर्द, उर्दू में क्या बोलते हैं? शागिर्द। इनके जो शागिर्द थे, स्टूडेंट जो थे वो कौन थे? मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग और मियाँ दानी। ये दोनों मदरसे के जो थे वो क्या थे?
स्टूडेंट थे, मदरसे के शागिर्द थे और भी सारे बहुत सारे और भी बहुत सारे स्टूडेंट थे, लेकिन ये जो दो थे ना अहम रोल इन्होंने, इन दोनों ने अहम रोल अदा किया और सबसे ज़्यादा जो अहम रोल अदा किया वो कौन है? फ़रहतुल्लाह बेग, ठीक है। इनके सबसे चहीते स्टूडेंट कौन थे? फ़रहतुल्लाह बेग। Nazir Ahmad के सबसे चहीते स्टूडेंट कौन थे? फ़रहतुल्लाह बेग। अब देखिए फ़रहतुल्लाह बेग के बारे में जानते हैं कि फ़रहतुल्लाह बेग जब पढ़ते थे ना तो वो पढ़ जब जब इनको Nazir Ahmad पढ़ाते थे तो पढ़ाने के दौरान जो ना वो एक गलती करते थे। कौन? एराब की गलती। ये भी क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि फ़रहतुल्लाह बेग वो किस तरह की गलतियाँ करते थे? एराब की गलती करते थे, ठीक है। और अगर मियाँ दानी के बारे में पूछे कि मियाँ दानी भी एक गलती करते थे तो मियाँ दानी किस तरह की गलती करते थे? ये मियाँ दानी जो थे वो शेर को नश्र की तरह पढ़ते थे, ये एराब का सही इस्तेमाल करते थे। फ़रहतुल्लाह बेग एराब का ही गलती करते थे और मियाँ दानी ये एराब का सही इस्तेमाल करते थे, लेकिन शेर को नस्र की तरह पढ़ते हैं। मतलब शेर होता है ना, शेर के तरीके से किस तरीके से हम लोग शेर पढ़ते हैं, और ये नस्र मतलब ये जो शेर थे ना वो जो होते हैं वो उसको वो कहानी की तरह पढ़ने लगते थे। तो ये इनका गलती था, किनका गलती? मियाँ दानी का। अब देखिए एक क्वेश्चन इसमें ये बनता है, ये दोनों मदरसा में साथ में पढ़ते थे। कौन कौन? फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी, ये दोनों एक दूसरे के फ्रेंड्स थे, मतलब ये दोनों साथ में ही पढ़ते थे, फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी। तो क्वेश्चन इसमें क्या बनेगा कि फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? तो याद रखिएगा कौन थे? मियाँ दानी। और एक क्वेश्चन और ऐसे बनेगा कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे? तो क्यों जाते थे? तो पढ़ने के लिए जाते थे। एक मदरसा ये खोले हुए थे ना, तो इस मदरसे में ये दोनों क्या करने पढ़ने जाते थे, ठीक है। और फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? मियाँ दानी। अब देखिए, अब बात करते हैं मिस्टर रज़ा। ये मिस्टर रज़ा कौन है? देखिए ये ये दोनों तो मदरसे में साथ पढ़ते थे, साथ साथ ये कॉलेज भी करते थे। कौन? फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी। ये दोनों जब कॉलेज जाते थे तो उनके कॉलेज का नाम क्या था? हिंदू कॉलेज। क्या नाम था? हिंदू कॉलेज। वो फ़रहतुल्लाह बेग मियाँ दानी मदरसे के बाद वो कॉलेज जाते थे, तो कॉलेज में उनका एक क्लासमेट था, उनका एक और दोस्त था वहाँ, कौन? मिस्टर रज़ा। कौन थे? मिस्टर रज़ा। तो देखिए मिस्टर रज़ा थे, तो ये फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी वो नज़ी जब वो कॉलेज जाते थे तो कॉलेज के दौरान क्या करते थे कि अपने जो जो भी अपने Nazir Ahmad से, अपने मौलवी साहब से जो भी कुछ पढ़ते थे तो वो कॉलेज में जाकर के वहाँ जिक्र करते थे कि मेरे जो मौलवी साहब हैं उनके पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा, वो बहुत अच्छे से पढ़ाते, बहुत अच्छे से समझाते हैं। तो ये सब सुन करके ना मिस्टर रज़ा को भी पढ़ने का मन हुआ। मतलब कोई भी स्टूडेंट अगर उनको अच्छे टीचर मिल जाए, उनके अच्छे टीचर के बारे में जाने, तो उनको भी दिल करता है कि उनसे हम कुछ पढ़ें, कुछ सीखें। तो ये जो मिस्टर रज़ा थे ना, ये ये कॉलेज के क्लासमेट थे, ये तीनों कॉलेज में साथ साथ पढ़ते थे। कौन कौन? फ़रहतुल्लाह बेग, मियाँ दानी, मिस्टर रज़ा। तो ये जो है मौलवी साहब के बारे में सुन करके कौन? मिस्टर रज़ा, ये भी इनका भी मन करता है कि हम जा कर के Nazir Ahmad साहब मौलवी साहब से पढ़ें। तो ये भी गए थे पढ़ने के लिए, किनके पास? Nazir Ahmad के पास। इस दोनों को कौन ले गए थे? तो फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी दोनों इनको ले गए थे मिस्टर रज़ा को। तो देखिए जब मिस्टर रज़ा मदरसे में जाते हैं तो ये दोनों तो गलती करते थे, साथ में ये भी एक गलती करते थे। कौन? तो मुतनबी।
मुतनबी, मुतनबी की गलती करते थे। देखिए अब तीनों को एक एक गलती था। फ़रहतुल्लाह बेग पढ़ने के दौरान कैसी गलतियाँ करते थे? तो एराब की गलती, मियाँ दानी शेर को नस्र की तरह, और मिस्टर रज़ा थे वो मुतनबी की गलती करते, मुतनबी की गलती करते थे। तीनों का एक एक गलती था, ठीक है। और ये तीनों अपने कॉलेज के क्लासमेट थे और ये दोनों मदरसा के क्लासमेट थे। मदरसा के बारे में इन दोनों से ही पूछते हैं। अब बाकी जो है ये ये भी बाद में बन गए थे, लेकिन मेन जो थे ये फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? मियाँ दानी। ये एक दोनों एक दूसरे क्या थे? ये दोनों एक दूसरे के दोस्त थे। और एक क्वेश्चन इसमें ऐसे ही बनता है कि जो है Nazir Ahmad फरहतुल्लाह बेग के कौन थे? तो Nazir Ahmad जो थे वो फ़रहतुल्लाह बेग के कौन थे? तो उस्ताद थे। तो इसमें जो भी पॉइंट बन रहे थे वो हाँ, वो हम लोग सीख लिए हैं। अब इसका जो भी क्वेश्चन जितने भी सारे पॉइंट थे वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर इसके कंप्लीट करेंगे। तो जब तक आप लोग वीडियो में बने रहिए, हम लोग इससे आगे आप क्वेश्चन आंसर करते हैं। देखिए इसका जो है Nazir Ahmad ki kahani का जो मुख्तसरीन सवालात है, इसका जो पहला क्वेश्चन है, उर्दू का बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? तो आपको बता चुके हैं कि उर्दू का पहला बाज़ाब्ता खाका जो है वो Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये खाका है। क्वेश्चन नंबर टू, दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? बता, देखिए खाका और खाका निगार में फ़र्क आपको बता चुके हैं। खाका पूछे तो खाका में ये चैप्टर का नाम बताना, Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। और अगर उर्दू का पहला खाका निगार पूछे, निगार, तो खाका निगार कौन है? फरहतुल्लाह बेग, मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, Nazir Ahmad फरहतुल्लाह बेग के कौन थे? तो Nazir Ahmad जो थे वो फरहतुल्लाह बेग के कौन थे? तो उस्ताद थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है चौथा, फरहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? तो मदरसे में कौन थे? मियाँ दानी। और मिस्टर रज़ा थे वो कॉलेज के क्लासमेट थे, बाद में वो मदरसा गए थे, लेकिन इसका जो यही आंसर होगा, फरहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? तो मियाँ दानी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, Nazir Ahmad का ताल्लुक किस सनफ़ से? तो आपको बता चुके कि Nazir Ahmad का जो ताल्लुक है वो किससे है? नाविल से है। फरहतुल्लाह बेग का किससे है? खाका से। और Nazir Ahmad का किससे है? नाविल से। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, फरहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी मौलवी साहब के घर घर क्यों जाते थे? तो देखिए फरहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए जाते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सेवन, Nazir Ahmad का ताल्लुक किस सनफ़ अदब से है? तो नावल से। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर एट जो है, आठवां नंबर क्वेश्चन, तौबतुल नसूह के मुसन्निफ़ कौन है? तो तौबतुल नसूह एक नावल था, ये एक क्या है? तौबतुल नसूह एक नावल है और ये किसका लिखा हुआ है? तो Nazir Ahmad का। देखिए Nazir Ahmad जो थे ये उर्दू के पहले नावल निगार थे और इनका जो पहला नावल है तो वो कौन है? तौबतुल नसूह, जो अठारह सौ उनहत्तर में एटीन सिक्सटी नाइन में लिखा गया था तौबतुल नसूह। और इनके मुसन्निफ़ कौन है? तो Nazir Ahmad. क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाँ फ़रहतुल्लाह बेग शेर खानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे? तो बताएँ कि फ़रहतुल्लाह बेग किस तरह की गलतियाँ करते थे? तो एराब की गलतियाँ करते, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, Nazir Ahmad ki kahani के मुसन्निफ़ का नाम। तो मुसन्निफ़ का नाम क्या है? तो फरहतुल्लाह बेग। क्वेश्चन नंबर एलेवन, जिस तहरीर में शेर व शेर अदब शेर व अदब की तफ़हीम और ताबीर व तशरीह की जाए उसे क्या कहते हैं? तो याद रखना कि जिस तहरीर में शेर व अदब की तफ़हीम और ताबीर की व तशरीह की जाए उसे क्या कहते हैं? तो तनकीदी मज़मून कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर कि जिस तहरीर में लिखने वाला ज़रीफ़ाना रुख इख्तियार करे, किस तरह का रुख? ज़रीफ़ाना रुख इख्तियार करे, उसे क्या कहते हैं? तो ज़रीफ़ाना रुख इख्तियार करे उसे ज़रीफ़ाना मज़मून कहते हैं। फिर से सुन लीजिए, जिस तहरीर में लिखने वाले ज़रीफ़ाना रुख इख्तियार करे उसे क्या कहते हैं? तो ज़रीफ़ाना, ज़रीफ़ाना रुख तो ज़रीफ़ाना मज़मून। अगला क्वेश्चन है, Nazir Ahmad ki kahani अफसाना है या नहीं? तो देखिए आपको पता है कि Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये जो है ये अफसाना नहीं, अफसाना मीन्स होता है कहानी, ये अफसाना नहीं है, ये क्या है? एक खाका है। क्या है ये? एक खाका। तो क्या पूछा, ये अफसाना है या नहीं? तो नहीं है, अफसाना ये नहीं है। क्या है? तो ये एक खाका है। चलिए इसका जो है क्वेश्चन नंबर चौदह कर देखिए, इसका क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक पढ़ाने के दौरान मिस्टर रज़ा की छुट्टी हो गई? तो देखिए अरबी शायर के कलाम, देखिए अरबी शायर के कलाम को पढ़ाने के दौरान मिस्टर रज़ा की छुट्टी हो गई। तो देखिए अरबी शायर के कलाम का नाम क्या था? तो मुतनबी। क्या नाम था? मुतनबी। क्या नाम था? मुतनबी। इस शायर को कलाम के पढ़ाने के दौरान मिस्टर रज़ा की छुट्टी हो गई, क्योंकि वो जो थे Nazir Ahmad बहुत गुस्से वाले थे, वो पढ़ाते थे लेकिन उनको जल्दी गुस्सा आता था। अगर कोई बच्चे गलती करते तो उनको जल्दी गुस्सा आता था, तो वो क्या करते थे उन्हें तो उनकी भी वो छुट्टी कर दिए थे। लेकिन वो पहले तो गुस्सा करते थे, बाद में उसको जितने भी सारे बच्चे थे उनको समझाया भी करते थे, ठीक है। अगला है, मियाँ दानी शेर पढ़ने में कैसी गलतियाँ करते थे? तो मियाँ दानी शेर पढ़ने में एराब का सही इस्तेमाल करते थे, लेकिन शेर को नश्र के अंदाज में पढ़ते। तीनों को गलती याद रहेगा। फरहतुल्लाह बेग एराब की गलतियाँ करते थे, आ, मिस्टर रज़ा हाँ मुतनबी की गलती करते थे, और मियाँ दानी जो थे वो शेर को नश्र की तरह पढ़ते थे, मतलब कहानी की तरह पढ़ने लगते थे। अगला क्वेश्चन है, मौलवी साहब के पढ़ाने का क्या तरीका था? तो देखिए मौलवी साहब जो थे, मौलवी साहब के पढ़ाने का ये तरीका था कि वे पहले बच्चों से ही किताब की इबारत पढ़वाते और सुनते थे। अगर तालिब इल्म ने सही पढ़ा तो ठीक, वरना उसे दर्स से निकाल देते। दर्स मतलब जो वो मदरसे में जिस जगह पे वो पढ़ाते थे, वो पहले गुस्सा बहुत, मतलब उनको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था। अगर कोई बच्चे गलती करते तो उनको गुस्से से वो बाहर निकाल देते थे, लेकिन फिर बाद में उनको समझाते भी थे, तो क्योंकि उनको जो है ना बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था, ठीक है। ये उनके पढ़ाने का तरीका था।
अब इसका जो लास्ट क्वेश्चन है, सत्रह नंबर क्वेश्चन, देखिए अब इसका लास्ट बच गया कि फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा? फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या था सीखा? देखिए फ़रहतुल्लाह बेग जो थे उनके उस्ताद कौन थे? Nazir Ahmad. तो उन्होंने अपने अपने उस्ताद से क्या क्या सीखा? तो याद रखिएगा इनका जो जवाब है, इसका जो इस क्वेश्चन का जो जवाब है, फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद मोहतरम से बहुत कुछ सीखा और उनसे बहुत मुतासिर भी हुए। डिप्टी Nazir Ahmad की शख्सियत को बहुत करीब से देखा और समझा जाना। उसका नतीजा ये है कि उन्होंने अपने उस्ताद का एक खाका भी लिख डाला। देखिए वो अपने उस्ताद से इतना कुछ सीखे, उनके बारे में इतना जाने, वो उनसे उनको इतना लगाव हो गया कि उनके बारे में उन्होंने एक खाका ही लिख डाला और उर्दू नसर में एक मज़बूत रिवायत कायम की और खाका निगारी की बुनियाद डाली। मतलब उर्दू के जो पहले खाका निगार, खाका सबसे पहले किस किसने लिखा था? तो फ़रहतुल्लाह बेग ने। और किन के बारे में लिखा था? तो Nazir Ahmad के बारे में, ठीक है, Nazir Ahmad की शख्सियत के बारे में। वो Nazir Ahmad कौन थे? फ़रहतुल्लाह बेग के थे उस्ताद थे। उन्होंने उस्ताद से बहुत कुछ सीखा। फ़रहतुल्लाह बेग का शुमार Nazir Ahmad के चहीते शागिर्दों में होता है। देखिए Nazir Ahmad के सबसे चहीते, सबसे जो मनपसंद शागिर्द कौन थे? तो कौन थे वो? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही थे, ठीक है। तो इसमें जितने भी सारे क्वेश्चन बने हम लोग हम लोग क्वेश्चन को भी कंप्लीट कर लिए और इस चैप्टर में जो भी पॉइंट बने सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर के पॉइंट को कंप्लीट किए। पॉइंट को कंप्लीट करने के बाद हम लोग इस, इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन को कंप्लीट भी कर लिए। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये चैप्टर सारा अच्छे से समझ में आया होगा और वीडियो भी पसंद आया होगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक कर दीजिए, बाकी लोगों में शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर इस चैनल पर आप पहली बार हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं सभी की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में, हम लोग फिर दूसरे चैप्टर को अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, खुदा हाफिज़।